हेलो एवरीवन, वीडियो का टाइटल देखने के बाद दोस्तों आपको ये तो समझ ही आ गया होगा कि मैं आज किस मुद्दे पे चर्चा करने वाला हूं। जब से jee mains का रिजल्ट आया है, हर तरफ सेलिब्रेशन का माहौल, किस इंस्टीट्यूट्स में कितनी टॉप रैंक आई, सिर्फ और सिर्फ इसी के बारे में चर्चा चल रही है। और जश्न बनता भी है जब हमारे स्टूडेंट्स एक या दो साल इतनी कड़ी मेहनत करते हैं और फाइनली जब उनकी मेहनत रंग लेकर के आती है तो उस मेहनत को सेलिब्रेट करना ये हमारा सभी का फर्ज है। लेकिन इस सेलिब्रेशन के पीछे एक और कहानी है। लाखों ऐसे भी स्टूडेंट हैं जिन्होंने इस साल क्लास ट्वेल्थ का बोर्ड एग्जाम दिया और साथ ही साथ jee mains का भी एग्जाम दिया, लेकिन उनका jee mains का परफॉर्मेंस बहुत अच्छा नहीं रहा। या हम ये कह सकते हैं कि उनकी jee mains में जो रैंक आई है वो उतनी नहीं आई जितना वो डिजर्व करते थे या उनमें जितना पोटेंशियल था। अब इसके पीछे क्या रीजंस हैं मैं उसके बारे में चर्चा नहीं करूंगा। हजारों रीजंस हो सकते हैं जिसकी वजह से आप बहुत अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाए, ठीक है। लेकिन मुद्दा ये है कि क्या मुझे एक साल का ड्रॉप लेना चाहिए? ड्रॉप लेने का मतलब है कि क्या मुझे एक साल और jee जैसे एग्जाम की प्रिपरेशन करनी चाहिए, और अगर मैं प्रिपरेशन करता हूं तो क्या डेफिनेटली नेक्स्ट ईयर मैं अबव 99, 99.5 जैसे फिगर को भी टच कर पाऊंगा क्या? ये सवाल आप में से कई सारे लोगों के जहन में चल रहा है, ठीक है। और रिजल्ट आने के बाद मेरे कई सारे स्टूडेंट्स ने इवन मुझे डिफरेंट सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पे ये क्वेश्चंस पूछे कि क्या ड्रॉप लेना एक सही डिसीजन रहेगा, क्या डेफिनेटली नेक्स्ट ईयर मैं बहुत अच्छा कर पाऊंगा, क्या सक्सेस की गारंटी है? दोस्तों, गारंटी तो इंसान की जिंदगी की नहीं है और आप सक्सेस की गारंटी मांग रहे हैं। इस वीडियो को आप ये सोच करके मत देखिएगा कि एक इंस्टीट्यूट में पढ़ाने वाला एजुकेटर इस समय आपसे बात कर रहा है। इस वीडियो को आप सभी लोग ये सोच करके देखिएगा कि आपके घर में आपका एक बड़ा भाई जिसको जीवन का तजुर्बा आपसे ज्यादा है, जिसकी गाइडेंस में हजारों स्टूडेंट्स अपनी लाइफ में सक्सेसफुल हो चुके हैं, वो आज आपसे बात कर रहा है। तो सुनिएगा, अगर आपको ऐसा लगता है कि ड्रॉप लेने से नेक्स्ट ईयर आप बहुत अच्छा कर जाएंगे, मैं कहूंगा डेफिनेटली ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। तो क्या सर ड्रॉप नहीं लेना चाहिए? मैं कहूंगा ऐसा भी नहीं है। अरे सर कहना क्या चाहते हो? तो सुनिएगा मेरी बातों को। मैं यहां पर डिवाइड करूंगा अलग-अलग कैटेगरी। एक ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने इलेवेंथ और ट्वेल्थ क्लास में मेहनत करी, लगभग 70 टू 80% अपना सिलेबस कंप्लीट भी किया, क्वेश्चंस की प्रैक्टिस भी करी, जितनी मेहनत करनी चाहिए थी उतनी नहीं करी, लेकिन प्रयास किया, ठीक है, लगे रहे आखिरी दम तक, और उसके बाद उनका जो परसेंटाइल है वो लेस देन 30% आया। कितना आया? लेस देन 30%, ये परसेंटाइल आया।
दो साल कड़ी मेहनत के बाद ये आपका स्कोर रहा है। तो मैं आप सभी को रिकमेंड करूंगा कि दोस्तों आपको अपने प्लान्स में थोड़ा चेंज करना चाहिए, किसी और फील्ड के बारे में सोचना चाहिए, अपने एरिया ऑफ इंटरेस्ट को चेंज करना चाहिए। मैं ये नहीं कह रहा कि आप लाइफ में अच्छा नहीं कर सकते, मेरा कहने का मतलब सिर्फ इतना सा है कि डेफिनेटली अगर आप किसी और फील्ड को चूज करेंगे तो मुझे लगता है कि आप वहां पे ज्यादा बेहतर कर पाएंगे, क्योंकि सिर्फ और सिर्फ आईआईटीज और एनआईटी जो है वो फाइनल डेस्टिनेशन नहीं है। You should change your plan. आप जैसे स्टूडेंट्स को ड्रॉप नहीं लेना चाहिए। यस, नहीं लेना चाहिए। अगर दो साल तैयारी करने के बाद आप लोगों का परसेंटाइल लेस देन थर्टी परसेंट आया है तो ये जो मैं चर्चा कर रहा हूं ये जनरल कैटेगरी के स्टूडेंट्स के लिए कर रहा हूं। आपको पता है इसके अलावा अदर कैटेगरीज भी हैं, general, EWS, OBC, SC, ST, जिनके कट ऑफ रिलेटिवली कम जाते हैं। अगर आप अदर कैटेगरी से हैं तो आप इस परसेंट को पांच से दस परसेंट कम कर सकते हैं। तो अब सुनिएगा भाई, अगर इससे कम है मूव ऑन, आगे बढ़ जाइए लाइफ में, कुछ और प्लान करिए। अगर आपका परसेंटाइल तीस पैंतीस से ज्यादा आया है, सत्तर आया है, साठ आया है, ऐसी बहुत सारी कैटेगरीज होंगी, और आपको ऐसा फील हो रहा है कि आपने गलतियां करी हैं, आपकी लाइफ में बहुत सारे डिस्ट्रैक्शंस थे, लेकिन आप उन सभी मिस्टेक से सीख करके दोबारा कमबैक करना चाहते हैं, गिरे हो लेकिन दोबारा उठना चाहते हो और फिर से मेहनत करने का जज्बा है तुम्हारे अंदर, और मेहनत एक या दो दिन नहीं या एक या दो महीने नहीं, लगातार आठ महीने आप अगर मेहनत कर सकते हो, अगर आपको लगता है कि हर दिन मैं regular eight to nine hours self study करूंगा और जो मिस्टेक्स मुझसे हुई थी उन्हें मैं रिपीट नहीं करूंगा, तो definitely you should take a one more chance. क्या सर गारंटी है कि नेक्स्ट ईयर सक्सेस मिलेगी? नहीं, मैंने क्या बोला, you should give your hundred percent. देखो आपके पास दो ऑप्शन है, या तो इस साल जो भी आपको कॉलेज मिल रहा हो वो कॉलेज आप ले लें और चले जाएं, लेकिन एक बात बताना, जिंदगी भर आपको इस बात का रिग्रेट तो रहेगा ना कि काश अगर मैंने एक चांस और दिया होता तो शायद मैं अच्छा कर पाता। अगर आप जिंदगी भर इस रिग्रेट के साथ जीना चाहते हैं तो मूव ऑन जा सकते हैं। अगर आप उस रिग्रेट के साथ जीना नहीं चाहते, आप एक बार फिर से कमबैक करके अपना हंड्रेड परसेंट देना चाहते हैं और आपको लगता है कि आपने गलतियां करी हैं, आप अपने दिल पर हाथ रख करके पूछिए, आपको अपने आप पता चल जाएगा कि आपने कहां पर क्या मिस्टेक्स करी थी, क्योंकि आपको आपसे बेहतर कोई और नहीं जानता, ना आपके टीचर्स ना आपके पेरेंट्स। आपको अगर कोई और गाइड कर सकता है तो वो सिर्फ आप खुद हैं, आप अपने आप को गाइड कर सकते हैं। आपने अगर दो साल तैयारी करी है तो आपको पता है कि JEE एग्जाम किस तरीके का एग्जाम होता है, क्वेश्चन किस तरीके के पूछे जाते हैं। तो अपने दिल पे हाथ रखिए और अपने दिल की आवाज को सुनिए, क्या आपकी इच्छा है, आप मेहनत कर सकते हो, स्ट्रॉन्ग डिटर्मिनेशन है तो you should take the chance. क्योंकि जिंदगी भर इस रिग्रेट के साथ जीना कि काश अगर मैंने ड्रॉप लिया होता तो मैं अच्छा कर जाता, उससे अच्छा है कि you should take a chance. और मैं आपको बता रहा हूं कि अगर आपने आने वाले अगले आठ महीने शिद्दत से मेहनत कर ली तो दोस्त आप में से ऐसे हजारों स्टूडेंट्स हैं जो ड्रॉप लेने के बाद कहानियां लिख देते हैं। ठीक है, मैं ये बात इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि मैंने भी ट्वेल्थ के बाद ड्रॉप लिया and with in one year मैंने बहुत अच्छे से प्रिपरेशन करी, शिद्दत से मेहनत करी और फाइनली I have selected और मैंने JEE का एग्जाम क्रैक किया। ठीक, अब मैं ये नहीं कह रहा हर किसी की कहानी यही होगी, आपकी कहानी कुछ और हो सकती है, लेकिन मेरा मानना यह है कि अगर आप मैदान में उतर गए हैं तो डेफिनेटली इस खेल को अंत तक पूरी मेहनत से खेलना बहुत ज़रूरी है। हार या जीत उतने मायने नहीं रखता, उससे ज़्यादा मायने रखता है कि आपने इस खेल को कितनी शिद्दत से खेला है। दूसरी कैटेगरी वो है जिसने इलेवेंथ और ट्वेल्थ में बिल्कुल भी इस एग्जाम की प्रिपरेशन नहीं करी है, स्कूल लेवल पे पढ़े। अगर आप स्कूल लेवल पे पढ़े हैं और आपका परसेंटाइल दस या बीस आया है तो मैं कहूंगा दोस्तों इस एग्जाम के बारे में मत सोचो, कुछ और सोचो। हाँ, आप सिर्फ स्कूल लेवल पे पढ़े हैं, आपने इस एग्जाम की तैयारी नहीं करी, फिर भी आपका परसेंटाइल मोर देन ट्वेंटी परसेंट या थर्टी परसेंट आया है तो definitely you should also the plan. और इवन आप में से कई सारे ऐसे भी स्टूडेंट होंगे जिनका साठ सत्तर परसेंटाइल आया है, तो दोस्तों आपको चांस लेना चाहिए। ठीक, अगला सवाल, ठीक है सर, सोच पा रहे हैं। अब सवाल यह है कि सर ऑनलाइन जाएं या ऑफलाइन? मैं जानता हूं कि आप में से कई सारे लोग कहेंगे कि सर मैंने इलेवेंथ ट्वेल्थ में नोट्स बहुत अच्छे से बनाए थे, मेरे पास अपने पुराने टीचर्स के रिकॉर्डेड लेक्चर्स हैं, मेरे पास ऑनलाइन कोर्सेज भी हैं, तो मुझे लगता है कि मैं घर बैठ करके सेल्फ स्टडी कर लूंगा। दोस्तों यहाँ पे पढ़ना या ना पढ़ना ये मुद्दा नहीं है, यहाँ पर इस एग्जाम को एक अच्छे परसेंटाइल के साथ क्रैक करना। अगर आप अबव नाइंटी एट या नाइंटी नाइन टारगेट कर रहे हैं और आप सोच रहे हैं कि घर अकेले बैठ करके पढ़ करके आप उस मंजिल तक पहुंच जाएंगे, तो मैं आपको बता दूं कि पॉसिबल हो सकता है, लेकिन उसकी प्रोबेबिलिटी लेस देन फाइव परसेंट। जो भी स्टूडेंट इस तरीके का प्लान करते हैं ना, मैंने जनरली देखा है उनमें से पिचानवे परसेंट लोग mid of the journey distract हो जाते हैं, डेविएट हो जाते हैं और उनका सफर कहीं और ही चला जाता है। तो खुद से कर पाना बहुत मुश्किल है दोस्त। चाहे आपने दो साल बहुत अच्छे से नोट्स बनाए, क्वेश्चंस प्रैक्टिस की है, लेकिन लाइफ में एक ड्राइविंग फोर्स बहुत जरूरी है। तो अगर आप सेल्फ स्टडी करके बहुत अच्छा परसेंटाइल लाने की सोच रहे हैं तो मैं आपको बता दूं वो पॉसिबल नहीं हो पाएगा, क्योंकि अगर आप अच्छा परसेंटाइल लाना चाहते हैं तो आपको अपने लेवल को अपग्रेड करना होगा, और लेवल अपग्रेड तब होगा जब आप रेगुलरली क्लासेस अटेंड करेंगे, अपने डाउट्स पूछेंगे, आपने जिस मेथड से सॉल्व किया है उस मेथड में कहां मिस्टेक है ये डिस्कस करेंगे, आपके जो फ्रेंड्स हैं वो भी उसी गोल के लिए मेहनत कर रहे होंगे, क्लास में क्वेश्चन दिया जाएगा, आप जल्दी से उसका आंसर निकालने की कोशिश कर रहे होंगे। This is a regular practice that will help you to touch that figure. अब सवाल ये कि सर ऑनलाइन या ऑफलाइन?
देखो यार, अगर फाइनेंशियल बर्डन्स नहीं है फैमिली के ऊपर, अगर आपकी फैमिली जो है वो आपके फाइनल फाइनेंशियल एक्सपेंसेस को उठा सकती है, तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि offline will always be a first choice. क्योंकि ऑनलाइन में अगर आप पूछें कि सक्सेस की प्रोबेबिलिटी क्या है, तो अगर ये 20% है तो ऑफलाइन में यही प्रोबेबिलिटी 40% है। मैं बिल्कुल भी नहीं कह रहा कि आप ऑनलाइन से सेलेक्ट नहीं हो सकते, मैं बिल्कुल भी ऐसा नहीं कह रहा कि आप ऑफलाइन से सेलेक्ट होंगे, मैं सिर्फ और सिर्फ प्रोबेबिलिटी की बात कर रहा हूं। आप सभी लोग मैथ्स के स्टूडेंट हैं, मुझसे बेहतर समझ पाते हैं। ऑफलाइन की प्रोबेबिलिटी मैंने ज्यादा क्यों बताई दोस्तों, आप सोचो कि आप हर दिन एक क्लास में आते हैं, आप टीचर से मिलते हैं, आप अपने टीचर को थ्री डी में देख रहे हैं, आप एक ऐसे बैच में बैठे हुए हैं जहां पे आप जैसे और भी कई सारे स्टूडेंट्स बैठे हुए हैं और हर कोई एक गोल के लिए मेहनत कर रहा है, तो वो जज्बा आपकी लाइफ में बहुत काम आता है। और ड्रॉपर्स स्टूडेंट्स के साथ सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि अगर वो अपना लेवल अपग्रेड करना चाहते हैं तो लेवल अपग्रेड तभी होगा जब वो अपने डाउट्स का डिस्कशन करेंगे, अपने टीचर्स के साथ रेगुलरली इंटरेक्ट करेंगे, उनके टेस्ट पेपर देने की क्या स्ट्रेटेजी है, वो टेस्ट पेपर में क्या गलतियाँ कर रहे हैं, टेस्ट पेपर को कैसे एनालाइज किया जाए, होमवर्क किस तरीके से अटेम्प्ट किया जाए, होमवर्क जो क्लास में दिया जा रहा है उसका रेगुलर बेसिस पर डिस्कशन हो रहा है। आपको पता है ये सारे फीचर्स क्वालिटी वाइज आपको ऑफलाइन में मिल पाते हैं। ऑनलाइन में आप कर सकते हैं, लेकिन डिस्ट्रैक्शन के चांसेस बहुत ज्यादा होते हैं। मेरा पुराना एक्सपीरियंस रहा आफ्टर द कोविड, कई सारे आप में से ऐसे स्टूडेंट्स होते हैं जो ऑनलाइन पढ़ते हैं, लेकिन ऑनलाइन में क्या होता है, it's only a one way interaction, two way interaction नहीं हो पाता। और जब हमारे डाउट्स क्लियर नहीं होते तो हम मल्टीपल रिसोर्सेज का यूज करते हैं, यूट्यूब पर मल्टीपल चैनल्स पर सर्च करते हैं, ऐप्स का यूज करते हैं, और उससे आपका टाइम बहुत वेस्ट होता है। और जब आप एक रूम में अकेले बैठ करके पढ़ रहे होते हैं तो मैंने कई बार देखा है कि लोग मेहनत करते करते हताश हो जाते हैं, क्योंकि उनकी सक्सेस को सेलिब्रेट करने के लिए कोई नहीं होता, उन्हें मोटिवेट करने के लिए कोई नहीं होता, तो उस केस में यहाँ पे सक्सेस की प्रोबेबिलिटी कम हो सकती है। तो अगर आपका प्लान है ड्रॉप लेने का और आप सोच रहे हैं कि बहुत अच्छा करना है, तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा, if possible, if you don't have any kind of financial burden, तो you should go for the offline. क्योंकि अगर ड्रॉप लेना है तो पूरी जान लगा देनी है दोस्तों, इस बार कोई कसर नहीं छोड़नी, इस बार एक परसेंट भी रिस्क नहीं ले सकते हैं, यह आपका आखिरी चांस है। और अगर आप आखिरी चांस में खेल रहे हैं तो उसमें आधा अधूरा नहीं खेलना, अंतिम दम तक पूरा हंड्रेड परसेंट एफिशिएंसी के साथ करना है। और आप मुझसे बेहतर जानते हैं कि यार ऑफलाइन और ऑनलाइन में कितने चेंजेस होते हैं। नेक्स्ट, अब सुनना, मान लीजिए आपने प्लान कर भी लिया कि ठीक है मैं ड्रॉप लूंगा, दोस्तों सिर्फ कहने से काम नहीं चलेगा। ये मोटिवेशन मैंने आप में से लगभग 50% स्टूडेंट के अंदर देखा है, लेकिन ये जो जोश है वो एक या दो महीने बाद कम होने लग जाता है। ये जो आपका मोटिवेशन है ये माचिस की तिल्ली की तरह होता है कि जलने के बाद थोड़ी देर में तुरंत बुझ जाती है, लेकिन ऐसा मोटिवेशन किसी काम का नहीं है। अगर आपको ये लगता है कि आप मेहनत कर सकते हैं with that term consistency, consistency का मतलब है हर दिन अपने आप को इंप्रूव करना है, हर दिन आपको पिछले दिन से बेहतर करना है, हर दिन आपको क्लास अटेंड करनी है, चाहे आपको वो टॉपिक आता हो या नहीं आता हो, हर दिन आपको होमवर्क कंप्लीट करना है, हर दिन आपको नोट्स बनाने हैं, नोट्स में इंपॉर्टेंट पॉइंट लिखने हैं, जो भी नया कॉन्सेप्ट समझ आया उसको लिखना है, रिवीजन रेगुलर बेसिस पे करना है। अगर ये सारी चीजें अगले एट मंथ्स तक कर सकते हो, एक या दो दिन नहीं दोस्त, आठ महीने कर सकते हो, मूव ऑन, बढ़ जाओ आगे, ड्रॉप लो और तैयारी शुरू करो। ठीक, नेक्स्ट पॉइंट, आप रेगुलर टेस्ट दे रहे हैं, टेस्ट की एनालिसिस कर रहे हैं, ठीक है, टेस्ट में जो मार्क्स आए उसके लिए अपना प्रॉपर एक परफॉर्मेंस रिपोर्ट बना रहे हैं, साथ ही साथ आप शॉर्ट नोट्स वगैरह बनाते हुए चल रहे हैं, पीवाईक्यूज को सॉल्व कर रहे हैं। अगर ये सारी चीजें आप करते रहे तो you will achieve your dreams. तो याद रखना कि ड्रॉप जब लेने जा रहे हैं तो आपको एक परसेंट भी रिस्क नहीं लेना। If you are going to take drop, you should join with those educators जिनके साथ आपको लगता है कि आप अपनी मंजिल को बहुत आसानी से पा सकते हैं। अब डिसीजन आपका है, आराम से सोचिए, रिलैक्स होकर के सोचिए, लेकिन अगर ड्रॉप लिया तो याद रखिएगा स्ट्रॉन्ग डिटर्मिनेशन, जब तक अंदर से आवाज ना आ जाए ना कि मैं करूंगा, मत लीजिएगा। Thank you so much.